नमस्कार तो दिन आ चुका है सेफ कप का सेमी फाइनल इंडिया वर्सेज लेबनॉन अब ये मैश हम अल्रेडी दो बार देख चुके है और जिसमें हम सिकस्त भी दे चुके है लेबनॉन को दो जीरो से हमने हराया था इंटर कॉंटेंटल कप के फाइनल में तो देखे अभी हम पर और कॉंफिडेंस आप मत हो जाईएगा ठीक है क्योंकि देखिए और कॉंफिडेंस कौन थे पता है कुएथ कुएथ हमारे एक बड़े कॉंफिडेंस से आया थे कि हां हम तो ये सायफ कॉंट्री को हराते वह आ रहा है इंडिया कौन सी बावाल कर देगी और इंडिय के आके सामने वह आपने देखा था उस वीडियो अगेरा में तो ये साब और कॉंफिडेंस की वज़े से होता है तो सबसे पहले तो उसमें नहीं जाना हमको क्योंकि हमारी टीम को प्लेयर्स है एक लिमिटेड है ना लिमिटेड जितना कॉंफिडेंट होना चाहिए एक खि फूल स्ट्रेंथ से नहीं खेले थे हम लोग तो हमने जीरो जीरो पर रोक लिया था उनको फिर अगले मैच में जब हम खेले थे हमने दो जीरो सा रहा था ठीक है तो अभी जो है हम पूरा फूल स्ट्रेंथ से ही खेलेंगे यह तो सिंपलती बात है सेमी फाइनल है एक तो और यहाँ पर आप बिल्कुल थोड़ा सा भी वो चूक नहीं कर सकते कि नई, यह हम एक ट्राय कर लेते हैं, यह ट्राय वाली जगे नहीं है, यहाँ पर एक चूक और पूरा खतम हो जाएगा खिलना, तो यहाँ पर फुल स्ट्रेंथ आने वाले, एक थोड़ी सी खराब बात है कि साइड लाइन पर हेड कोच इगोर इस्टमिच नहीं होने वाले, जोकी सुनिल भहिया ने इंटर्यू में भी बोला कि भहिया न, उनका होना एक बहुत इंपोर्टेंट फेक्टर होता है, किसी भी टीम के लिए, एक हेड कोच का साइड पर खड़ा होना, लेकिन अभी महसगावली सर्ज है, वो देख लेंगे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि टीम से वो भी उतना ही इसे प्लेयर से जो काफी घातक खेलते है, एक उनका नमबर नाइन, जो नमबर नाइन है उनका फॉल्स नमबर नाइन खेलता है, सिंपल से आप देख सकते हैं, वो क्या करता ह वो डिफेंस को अट्रेक्ट करके जो दूसरे प्लेयर से उनको गैब देता है, जैसे माटू को गैब देता है, एक जो अली नाम के दस नमबर नके प्लेयर है, इनको गैब देता है, और ये जो दो प्लेयर से ये काफी क्रेटिव है विद बॉल, और माटू को थोड़ा सा ह तो यह जो चीज है, यह हमको इस मैच में भी करने है, तो माटुक काफ स्विच आफ करके रखो, माटुक को चलने मत दो, तो जब नमबर नाइन का रोल है, वो आधा नमबर नाइन का रोल वैसे ही गाया वह आता है, और जो बच्चे उनके अली नाम के प्लेयर जो दस नमबर है, वो दस नमबर प्लेयर को थोड़ा, वो तो सिम्पल सी बात, अब एक प्लेयर तो खेले गई ने, उनका अब दो प्लेयर आपने पूरे ब्लॉक कर दिये तो, लेकिन क्या होता, जब आप माटुक को ब्लॉक कर देते हैं, तो दर्विच वैसे ही नहीं चल पाते हैं, और अली जो है, वो कनेक्ट नहीं हो पाते हैं इन दो प्लेयर से, जो हमने पिछले गई में यही किया था, हमने लेबनॉन के यही किया था, मतलब आधी के फिर पूरी लेबनॉन खतम है जाती है, तो यही चीज, अब देखी लेकिन एक और चीज, हमने तो उनकी कमजूरिया पूरी पकड़ ली कि क्या करना है, उनकी स्ट्रेंथ को हमने दबाने की पूरा सोच लिया, जैकि ऐसे उनकी स्ट्रेंथ हम कम कर सकते हैं, अब वो भी सोचेंगे, सिंपल सी बात है, क्योंकि पिछला गेम उन्होंने खेला हमारे अगेस, तो पता है उनको क्या हमने किया, हमारे विंक्स, हमारे विंक्स ला जवाब है, अभी महेस, हमारे चांग्टे, क्या बोलने हैं, भी आसिक की पेस, छेतरी तो इसकोरर, तो उनको भी पता है कि इंडिया का अटेक अभी कितना अच्छा चल रहा है, और अभी पिछले जो हमारे गेम से उन्होंने भी देखी होंगे, तो पता है कि इंडिया भाई भी फुल अटेकिंग फुटबॉल, बॉल पोजेसन ये पूरा खेलते हैं, तो वो इस बार यही करेंगे कि भाई वो जो है ना, वो अपनी डिफेंस बहुत टाइट रखने वाले मैन मार्किंग करके रखेंगे, इस बार, क्योंकि पिछले बार उनने हो सकता है कि वो उतना पहले से प्रिपेर नहीं थे, लेकिन इस बार पूरा प्रिपेर है कि एक गेम खेल चुके है, तो हमारे जो विंग से अटेक होने वाले, इसको रोखने के लिए कुछ तो प्रिपेर करके वो आने ही वाले, और यही देखने वाली बात है कि इसमें कैसे हमारे विंगर्स रोखने वाले, क्योंकि पिछले गेम में वो बिल्कु समझी नहीं पाया था, और आपने देखा, देखो, हम एरियल पे उतना अच्छा नहीं जाने वाले आपको ही पता है, हम जाएंगे काय पे, हम ड्रिवन क्रॉस के थूरू ज्यादा बेटर करने वाले, तो हमने पिछले गेम में भी देखा, हमको ड्रिवन क्रॉस पे जो पहला गोल मिला था, इस बार दो दोहराने वाले हैं, नहीं, इस बार बैटर प्रेपरेशन के साथ जारर हमको भी डबल बैटर प्रेपरेशन के साथ जाना है इस मैच में, और देखिए, लाइन अप की बात करते हैं, अगर आप फॉर्मेशन पर जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं ठीक है और अगर आप कैसी line-up की बात करते हैं तो तो पिछले game में जो हमने खेलाए ना same to same वैसे ही खेले हैं कोई दिक्कत नहीं है पिछली जो line-up हमने कुईatt के गेंस खिलाई है सेम line-up अगर आप खेलते हैं कोई दिक्कत नहीं है एक number gameplay और even हम win करेंगे ये भी बता रहा हूँ अगर हम पिछले line-up के साथ भी जाते हैं उसमें एक-दो change भी आप करें कोई दिक्कत नहीं है defense में मैं रिखाल से change करने की जरूरत नहीं है आगे अगर आप देखना चाहें देख सकते हैं लेकिन मैं नहीं समस्ता की कोई करना चाहिए same to same against कुएज जो खिला same to same line-up के साथ जाओ एक number भाई A1 line-up है कोई दिक्कत नहीं है ठीक है तो ये मेरा एक है कि मैं ऐसा समस्ता हूँ कि ऐसे खिलना चाहिए और एक ओर चीज़िए कि हमको स्टार्टिंग से ही attacking फुटबाल और हाई प्रेसिंग फुटबाल खेलना है लेबनाउन को एकदम एकदम हमको इने एकदम डराखे रखना है ये बात है स्टार्टिंग से एकदम attacking और full on मतलब फूल उन प्रेस करके खिलना पड़ेगा लेबनाउन देखना सुरू में गोल खालेगी यह एकदम सही बात है और ऐसे हमको खिलना पड़ेगा और सेट पीसेस का जितना अच्छा यूज कर सकते हम उतना अच्छा यूज करना एकदम मजा आएगा ठीक है तो मैच बहु पहले सी खुशी मिल जाएगी यह वाली बात हो जाएगी और अगर गेम का एक स्कूर लाइंट predict करें कि क्या win हो सकता है तो देखिए मैं समझता हूँ कि इस match में Lebanon score try कर सकती because पिछले match में score नहीं करा था उन्होंने, बहुत close आये थे, हो माट्टू को गेरे ने miss किये थे पिछले match में, लेकिन इस बार हो सकता है कि में भी score निकाले तो मैं 2-1 की prediction करता हूँ, India will win by 2-1 और अगर 2-1 नहीं हो पायागा, तो penalty में match जाएगा और penalty में we will win, ऐसा मुझे लगता है, ठीक है बागी आपको क्या लगता है, आप जरू कमेंड में लेक के बताएगा और इसी तरह इंडियन फुटबॉल को सपोर्ट करते रही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जय हिन, जय भारत